हे दोस्त, welcome to my YouTube channel topic health D. आज हम इसमें बात करेंगे आप भी अपने पेट को सिर्फ एक बार में कैसे साफ कर सकते हैं। मेरे पास कमेंट बहुत दिनों से यही आ रहा है, हालांकि हमने वीडियो भी बहुत सारी बनाई है pachan shakti को इम्प्रूव करने के लिए, जो चीज़ें आप खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने के लिए अच्छे से आप दिन में चार बार पांच बार शौच करने के लिए जाते हैं, ना जाना पड़े आपको, सिर्फ एक ही बार जाना पड़े। इन सारी समस्याओं पे वीडियो मैं बना चुका हूं, लेकिन कुछ लोगों को फ़ायदे हो रहे हैं और कुछ लोगों को नहीं भी हो रहे हैं। हाय दोस्त, मैं हूं दिनेश। आज इसमें हम बात करने वाले हैं pachan shakti को इम्प्रूव करने के और पेट साफ करने के तरीके के बारे में। लेकिन उसके पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, वीडियो पर एक Like कर लीजिएगा और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन घंटी होगी उसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि ऐसी हेल्थफुल जानकारी, हेल्थ टिप्स आप तक हर दिन पहुंचती रहे। अब दोस्त हम बात करेंगे हम क्या कर दें यार, हमने तो बहुत सारे नुस्खे यूज किए, बहुत सारे टिप्स यूज किए। कुछ लोग कहते हैं हमने यार दवाइयाँ बहुत सारी यूज की, कुछ लोग कहते हैं अंग्रेजी मेडिसिन यूज की, कुछ लोग कहते हैं पंसारी की दुकान से बहुत सारी चीज़ें ला ला के हमने यूज किया, लेकिन फिर भी कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है, कहते हैं आप लोग। लेकिन इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा, मेरी रिक्वेस्ट ही समझिए। अगर आपका भी पेट नहीं साफ होता है, आपके पेट में हमेशा कब्ज की समस्या बनी रहती है, बार बार शौच के लिए जाना पड़ता है, कोई भी चीज़ आप खाते हैं आपका डाइजेशन नहीं कर पाता है, पेट खराब रहता है, और जब कोई चीज़ आप खाते हैं पचता नहीं दोस्तों, आपकी बॉडी भी नहीं बन सकती है, आपका वेट गेन भी नहीं हो सकता है, समस्याएं ऑलरेडी बन सकती हैं। यानी कि कुछ भी अगर आपका हजम नहीं होगा, ऑटोमेटिक आप दुबले पतले हो जाएंगे और आपको ढेर सारी बीमारियां घेरना शुरू कर देंगी। अब दोस्त हम इसमें बात करेंगे परहेज के साथ, सुन लीजिएगा, क्योंकि ऐसे टिप्स, ऐसे नुस्खे, ऐसे घरेलू उपाय आपको कोई नहीं बताता होगा। आप सुबह में जैसे ही शौच करके आए, तुरंत आपको क्या करें, मीठा फल, मीठा फल आप जानते हैं, जैसे केला हुआ, सेब हुआ, नाशपाती हुआ, आम हुआ, अंगूर हुआ, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो बहुत मीठा नहीं, उसके मतलब कुछ मिठास लगे, अमरूद हुआ, ऐसी कोई भी चीज़, पपीता हुआ, ये सब मीठे फल में आते हैं। मीठा फल कोई एक फल, जैसे पपीता ही मिल गया, पपीता ही खाना शुरू कर दीजिए, केला ही मिल गया, केला ही खाइए। जरूरी नहीं आज आपने पपीता खाया तो कल भी आपको पपीता खाना, ये भी जरूरी नहीं है। कल आप सेब खा सकते हैं, परसों आप केला भी खा सकते हैं। मतलब कि आप मीठे फल का सेवन कीजिए। अब इसमें जो परहेज है, परहेज में मैं आपको बताऊंगा क्या नहीं करना होगा। अगर आप चाहते हैं आपका पेट साफ रहे, आपका डाइजेशन मेंटेन रहे, आपको बार-बार शौच के लिए ना जाना पड़े, तो दोस्त आपको करना ये होगा इस नुस्खे का सेवन करने के साथ साथ आपको खट्टी चीज़ों से परहेज करना होगा। अब खट्टी चीज़ों में चाहे कोई फल खट्टी हो, बहुत सारे फल आपको देखते होंगे, आप मार्केट में देखते होंगे वो फल खट्टी होती है खाने में, उस फल को आपको नहीं खाना है। ना ही आपको घर पे जैसे अचार हुआ, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मतलब मैं बता नहीं सकता, सिर्फ आप सीधे भाषा में जानिए, आपको खट्टी चीज़ों का सेवन नहीं करना है, गलती से भी नहीं करना है। ये परहेज है दोस्त। अगर आप इसको दिन में कर लिए तो फिर किसी काम का नहीं होगा। आप देखेंगे आपके अंदर नई शक्ति आएगी, कोई भी चीज़ आप खाएंगे आपका हजम होगा, पाचन क्रिया बेहतरीन होगा। कुछ लोग अब मुझसे ये भी कहेंगे, अब ये कमेंट मत कर देना यार कि आप किसने किसी का कॉपी किया। मैं किसी का कॉपी नहीं करता हूँ, मैं हमेशा स्ट्रॉन्ग हृदयम जो कि आयुर्वेद की बुक है, मैं उसी से ही आपको नॉलेज देता हूं। अब ये आप बोलो यार इसके पहले किसी ने वीडियो बना दिया है या नहीं बनाया, इससे मुझे मतलब नहीं है। मुझे मतलब ये है, मुझे आपको स्वस्थ करना है, आप तक नुस्खे पहुंचाना है, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है दोस्त, चाहे जैसे भी। अगर आप इन सारी समस्याओं से जूझ रहे हैं कि आपका पेट नहीं साफ होता, पाचन क्रिया सही नहीं है, बार-बार शौच के लिए जाना पड़ता है दोस्त, तो इस नुस्खे का सेवन जरूर आप कर लीजिएगा। चाहे जैसे भी करके आप देखेंगे रिजल्ट इतने बेहतरीन आएंगे, मैं बता भी नहीं सकता दोस्त कि आप सोच भी नहीं पाएंगे। चलिए दोस्त, अगर वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल लगा है और आप पेट की समस्या से बहुत परेशान हैं तो वीडियो पे एक Like कर लीजिएगा ताकि इस वीडियो से आपकी समस्याओं का समाधान हो सके। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बगल बेल आइकन घंटी होगी उसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसी नॉलेजफुल वीडियो, हेल्थ संबंधित जानकारी आप तक हर दिन पहुंचती रहे। तब तक मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय, गुड लक, वंदे मातरम।